आतंकी संगठन PFI का चक्या कनेक्शन चक्या के कुवा गाउं के रियाज आलम का नाम आया सामने NIA की टीम ने रियाज के घर पर दी दस्तर गाउं से रियाज मारूफ उर्फ बबलू के फरार होने की सूचना आतंकी मोड्यूल के तार अब जिले के ढाका से भी जुड़ा मुसलिम बहुल्यक शेत्र ढाका में संगठन विस्तार का था उदेश्य एक साल पहले चक्या के मुख्य चौक पर लगा था ट्रेनिंग कैम चक्या के कई गाउं और मुख्य बाजार में संगठन का लगा था बैनर चक्या पुलिस थाने के महज एक किलोमीटर में है ट्रेनिंग कैम पटना में सक्रिय संदिग्द आतंकी संगठन पियाफाई के चक्या कनेक्शन का भी खुलासा हुआ है फुलवारी शरीफ से गिरफतार अधर परवेज और जलालुद्दीन की गिरफतारी के बाद चक्या के कुवा के रियाज मारिफ और फबबलु की तलाश ATS ने शुरू कर दी है रियाज आतंकी संगठन पियाफाई का रज्य सचिव बताया जा रहा है जबकि चक्या के ही तर्निया इमाद पट्टी का एक युवक जिलाध्यक्ष बताया जा रहा है जानकारी के मुताबिक रियाज और फबबलु को इस संगठन ने कई महत्वपूर कारियों की जिम्मेवारी स्वापी थी और पटना में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी की सभा में आतंक फैलाने की भी महत्वपूर जिम्मेदारी दी गई थी रियाज और फबलु पहले भी कई देश विरोधी कारियों में सनलिप्त रहा है और इस पर पहले से भी कई मुकदमे दर्ज है जानकारी के मुताबिक रियाज मरहूम इसलाम का बेटा है और ये तीन भाई है जिसमें सबसे बड़ा भाई विदेश में रहता है और एक छोटा भाई कुववा काउं में ही मदरसे में बतार शिक्षक का काम करता है गाउ में रियाज का नाम वोटर लिस्ट में भी है जिसका क्रमांक 924 और मकान संख्य 136 है वोटर लिस्ट में रियाज की उम्री 36 वर्ष है और घर भी सामान ने ढंका ही है आपको बता दें कि जिन 26 संदिग्धों पर पटना में अफायार हुई है उसमें रियाज का नाम चौथे नंबर पर है सूत्र बताते हैं कि रियाज पर दर्भंगा सहित राज्य के विभिन थानों में मामला दर्ज है जानकारों की माने तो आतंकी संगचन PFI की चक्या में अच्छी पकड़ है जिसके कुछ सदस्य मोतिहारी में भी है पुलवारी शरीफ में हुई गिरफतारी और खुलासे के बाद सारण जिले के परवेज आलम उर्फ अर्शद अली का भी नाम सामने आया है पतना में दर्ज प्रात्मीकी के अनुसार PFI मिधिलांचल के रज्य कमेटी के सदस्य परवेज आलम उर्फ अर्शद पिता वकील मिया सारण जिले के जलालपूर थाना अंतरगत रूदलपूर का बताया जा रहा है बतादें की पटना के फुलवारी शरीफ में चल रहे आतंकी ट्रेनिंग कैम्प का भंड़ा फोड़ होने और उसमें रियास का नाम सामने आने के बाद कुवा के ग्रामीन है ग्रामीनों के अनुसार रियास गुरुवार को कुवा में देखा गया जो शाम में अच्छाना खायब हो गया पंजाब केसरी टीवी के लिए मोतिहारी से अभिशेक कुमार सिंग की रिपोर्ट